नमस्कार व्यूवर्स, आप ठेकेदार बन गए हैं, अच्छा काम चल रहा है, अच्छा पैसा कमाते हैं, घर में कोई कमी नहीं है। मगर मैंने ज़्यादातर ठेकेदारों के यहाँ जो कमी देखी है वो बताता हूँ। वो अपने बच्चों को इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ाते हैं, श्रीमती जी को गाड़ी में लेके घुमाते रहते हैं और कई बार वो घूमने भी जाते हैं और जाना भी चाहिए। और जो बच्चों को पढ़ाने की बात है, मैं इसका पक्षधर हूँ, ज़रूर पढ़ाना चाहिए। मगर मैंने जो कमी देखी है उनके घरों में, एक नहीं सैकड़ों ठेकेदारों के यहाँ देखी है मैंने कमी, वो अपने माता पिता का पूरा ध्यान नहीं रखते हैं। मेरी बात आपको बुरी लगेगी, मगर मैं जिस उम्र में हूँ और जिस हालात में मैंने उनके maa Baap को देखा है, बड़ी मुश्किल से maa Baap आप लोगों को पढ़ाते हैं, बहुत उम्मीदें रखते हैं आपसे। और वो उम्मीदें कौन कौन सी रखते हैं वो बताता हूँ मैं आपको। हर maa Baap ये उम्मीद रखता है कि जब भी हम बूढ़े हो जाएं तो आप हमारे को डांटना मत, क्योंकि हमारी शारीरिक परिस्थितियां ऐसी हो जाती हैं कि उस समय आपको सब्र करना पड़ेगा, बेटे को सब्र करना पड़ेगा, पिता का हेल्थ, माँ का हेल्थ अलाउ नहीं करता है उस समय। और ऐसी स्थिति में आपको सब्र करना पड़ेगा। उन्हें समझाने के बजाय आप उनके उम्र के तकाजे को समझने की कोशिश कीजिएगा। ध्यान दीजिए मेरे शब्दों को। यदि आप ठेकेदार हैं या अन्य किसी भी बिजनेस में हैं तो ये आपको करना ही पड़ेगा। उनकी परिस्थितियों को समझना पड़ेगा, उन्हें डांटिएगा नहीं, डपटिएगा नहीं, उनकी हर बात को आप समझने की कोशिश कीजिएगा। कई बार आप लोग उन्हें समझाने की कोशिश करते हैं, उस समय उनको इतना गिल्टी फील होता है कि मैंने जिस बच्चे को क ख ग से सीख पढ़ाया वो बच्चा आज मेरे को समझा रहा है। कारण क्या था? स्वास्थ्य उनका अलाउ नहीं कर रहा है। नहीं तो आपकी हिम्मत नहीं थी पिताजी के सामने बोलने की, मगर अब चूंकि वो अस्सी साल के हो गए हैं, शारीरिक अवस्था उनकी एकदम चरमरा गई है, ऐसी स्थिति में अब आप उनको समझाने लग गए हैं। ऐसा कभी मत कीजिएगा। और वो कभी किसी बात को भूल जाएं, अस्सी साल में पिताजी होंगे आपके, तो उस समय वो उन्हें यही ध्यान नहीं रहता, ये भान नहीं रहता है कि सुबह उनकी Dawai नाश्ते के बाद में जो उनको बीपी की टेबलेट्स लेनी थी वो ली हैं या नहीं ली हैं, ये भी वो भूल जाते हैं। और आप उनको आके पूछते हैं, पापा जी दवाई ले ली क्या? और पापा जी कहते हैं बेटे मेरे को तो याद नहीं, और आप उनको डांटने लग जाते हैं। ऐसा मत कीजिए, ये उनकी शारीरिक परिस्थितियां हैं।
ध्यान दीजिए अगली बात को। जब वो बीमार हो जाएं तो आप उन दिनों को याद कीजिए जब आप सात साल के थे, दस साल के थे, बारह साल के थे और आप बीमार हो जाते थे और वो आपको गोदी करके ले जाते थे। एक पंद्रह साल के बेटे को गोदी करना एक बाप के लिए बड़े मुश्किल भरा काम होता है और वो आपको एक एक किलोमीटर तक गोदी करके ले जाते होंगे। ये मैंने देखा है आंखों। और अब आप वो बीमार हैं और आप, आप आपको उनकी, मैंने कईयों को देखा है हॉस्पिटल में सीढ़ियाँ चढ़ते वक्त अपने बुजुर्ग maa Baap को सहारा तक नहीं देते, वो चलते रहते हैं अकड़ के और पिताजी पीछे सीढ़ियों के हाथ लगा लगा कर मुश्किल से चढ़ते हैं। ऐसी स्थिति नहीं आने दीजिएगा बेटे। इसके साथ मैं कहना चाहूँगा कि ये बूढ़े होकर चल नहीं पाए तो उनका सहारा बनने की कोशिश कीजिएगा। बेटे maa Baap की लकड़ी होते हैं, उनकी लाठी होते हैं, उनके जीवन का सहारा होते हैं। मैं थोड़ा भावुक हो गया, इससे आगे ये video नहीं बना पाऊंगा, एक्सक्यूज मी।